रमेश पवार, इनका सवाल ऐसा है कि गायत्री परिवार ने हर जगह यज्ञ आयोजित करने का प्रयास शुरू किया है, छिंदवाड़ा में घर घर में यज्ञ होने वाले हैं और आपने कहा कि यज्ञ के जरिए तो कोई फायदा नहीं मिलता है, तो ये यज्ञ को कैसे रोका जाए? एक देखिए, अपना देश जो है कॉन्स्टिट्यूशन के आधार पर चलता है और हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में जो हमारे मूलभूत अधिकार है उसमें धर्म और धर्म के साथ में चलने वाले आचार अमल में लाने का और उसका प्रचार और प्रसार करने का भी अधिकार दिया है। अब इसलिए जो लोग इसका प्रचार करते हैं, लोगों को प्रवृत्त करते हैं यज्ञ करिए, अब उससे कुछ होता नहीं है, ये तो फैक्ट है, ये तो मैं बार-बार बोलता हूं, बोलते आया हूं। हमारे डॉक्टर श्रीकांत जिचकार थे नागपुर के, बहुत बड़े राजकीय व्यक्ति थे, विद्वान व्यक्ति थे, ऐसा माना जाता था, बहुत सी डिग्रियां उन्होंने प्राप्त की थी। वो तो जाहिर तरीके से यज्ञ करवाते थे और इसके जरिए वातावरण शुद्ध होता है ऐसा दावा करते थे, जबकि वो पोस्ट ग्रेजुएट खुद डॉक्टर थे, साइंस की डिग्री उनके पास थी, आईएएस ऑफिसर करके भी चुने गए थे, यानी विद्वत्ता में कहीं कमी नहीं थी। तब हमको पूरे प्रमाण के साथ में सिद्ध करना पड़ा, नागपुर यूनिवर्सिटी के ही केमिस्ट्री डिपार्टमेंट की सहायता लेनी पड़ी और यज्ञ करने के बाद में उसमें से कार्बन मोनोऑक्साइड का प्रमाण बढ़ता है, क्योंकि उसमें घी होता है और वो बहुत ही हानिकारक होता है, वातावरण तो शुद्ध होना दूर, उल्टा ज्यादा प्रदूषित होता है। ये उनके निष्कर्ष हमको प्रसिद्ध करने पड़े और उसके बाद में फिर ये आवाज बंद हो गई। वो भी शायद गायत्री परिवार से जुड़े थे, नहीं जुड़े थे, मुझे मालूम नहीं। फैक्ट तो है कि उसका कोई फायदा नहीं होता है, लेकिन इसके बावजूद हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ने इसका अधिकार दिया है और मैं उस अधिकार का सम्मान करता हूं। इसलिए हम ये बात लोगों के सामने रखें, लोगों को समझाएं, इतना ही हम कर सकते हैं और उसी मर्यादा में हमने काम करना चाहिए। देखिए, दो तरीके होते हैं इस काम के। एक तरीका ऐसा है कानून के जरिए रोके, इसीलिए महाराष्ट्र में जादू टोना विरोधी कानून बना है, लेकिन वो क-, किस क्षेत्र में बन सकता है? जहां लोग ठगे जाते हैं, लोगों का शोषण होता है, लोगों की जान की जोखिम या फिर मरने की संभावना है, वहीं पर कानून काम कर सकता है।
हम भी ये काम करते वक्त अपना हस्तक्षेप कहाँ करेंगे? जहाँ डायरेक्ट शोषण होता है, लोगों को डायरेक्ट ठगा जाता है, या फिर लोगों की जान की जोखिम होती है, वहीं पर हमने हस्तक्षेप करना चाहिए। बाकी जगह प्रबोधन का काम है। या हमने केवल प्रबोधन करना है, लोगों को समझाना है, यज्ञ से कुछ होता नहीं है, इसको कोई आधार नहीं है। अब आप बोलेंगे इसको तो बहुत समय लगेगा, लेकिन है, लोकतंत्र है, लोकतंत्र के कुछ फायदे भी हैं, उसके साथ में कुछ नुकसान भी आता है। अब वैसे देखा जाए तो मेरे जैसे विचार रखने वाले हम लोग तो बहुत ही अल्पसंख्य हैं, लेकिन ये कॉन्स्टिट्यूशन ने अधिकार दिया है, इसीलिए रख पा रहे हैं। और इसीलिए बहुसंख्य लोगों का विचार अलग होने के बावजूद ये विचार रखने का अधिकार प्राप्त हुआ है। तो अल्पसंख्य लोगों ने तो बहुसंख्य लोगों के विचारों का आदर करना ही चाहिए। तो इसलिए यज्ञ को हम अलग ढंग से विरोध नहीं कर सकते हैं, नहीं करना चाहिए, ऐसा मैं मानता हूं। लोगों को ये बातें समझाना हमारा काम है, वो हमने करना चाहिए। आप भी ये करें, अपने घर के लोगों को, आसपास के लोगों को समझाइए, इससे कुछ फ़ायदा नहीं मिलता है। अगर ये यज्ञ करने से जो फ़ायदे मिलते हैं ऐसा कहा जाता है, उसकी जांच करेंगे, जांच करिए, केमिस्ट्री डिपार्टमेंट हो गए, सही में वातावरण शुद्ध होता है कि नहीं, आप भी जांच पाएंगे। तो इन सब चीज़ों को इस ढंग से हमको लेना चाहिए।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो उसे ज़रूर लाइक करें। लोगों में ये अवेयरनेस फैलाने में हमारी मदद करें। वीडियो को ज़रूर शेयर भी करें। तो हमारे YouTube चैनल shyam manav को विजिट करें। ऐसे सारे वीडियोस का आनंद लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। उसके लिए सब्सक्राइब बटन दबाएं। नए वीडियोस का नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएं।